हेलो दोस्तों, Aarohi learning classes में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज से हम लोग एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, complex number. तो ये complex number जनरली हमारे जो भी स्टूडेंट है जो कि air force nevy का एग्जाम देते हैं या सेमेस्टर में भी है, तो जहां भी है आप लोग इस वीडियो को देखिए और फ़ायदा उठाइए। तो देखिए दोस्तों, चैप्टर को शुरू करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें हैं, आप पहले उसको देख लीजिए। जैसे कि नेचुरल नंबर क्या होता है, whole number क्या होता है, rational numbers, irational numbers, ये सब आप जान जाइए और तभी आप इसको अच्छे से समझ पाइएगा। और अगर आप ये वीडियो देखने आ रहे हैं तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको ये सब चीज़ें पता हैं। तो देखिए शुरू करते हैं। तो ये complex number को बनाने से पहले देखिए एक हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला देखते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक प्रॉब्लम देखते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का प्रॉब्लम बनाएंगे तभी हमें एग्जैक्ट पता चलेगा कि इसका शुरुआत कहाँ से हुआ था, है कि नहीं। तो देखिए हमारे पास एक इक्वेशन है x square plus two x plus two is equal to zero दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि क्या होता है, डी इज इक्वल टू होता है b square minus four a c होता है। हम डिटर्मिनेंट इसका निकालते हैं, d is equal to b square minus four a c, और एक्स का जब वैल्यू निकालते हैं तो ये होता है minus b plus minus root over d by two a, ये हम निकालते हैं। तो देखिए हम जानते हैं कि जो आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है वो किस फॉर्म में होता है, वो होता है हमारा a x square plus b x plus c के फॉर्म में होता है। और यहीं से हम क्या करते हैं, बाद में एक्स का दो वैल्यू निकालते हैं। तो देखिए a x square plus b x plus c के फॉर्म में है, तो हम यहाँ देखेंगे तो ए का मान यहाँ पे कितना है, कुछ नहीं है तो वन है, और बी का मान कुछ, बी का मान यहाँ पे टू दिया हुआ है, और सी का मान क्या दिया हुआ है यहाँ पे टू दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे सबसे पहले डी का वैल्यू निकालेंगे। देखिए इसमें देखेंगे तो आ, क्या है, b square minus four a c डालेंगे, b square minus four a c, तो बी का मान यहाँ पे कितना है, टू है, तो टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा। अब माइनस फोर ए सी निकालेंगे तो डी का मान हमारे कितना आ जाएगा, यहाँ पे देख रहे हैं कि माइनस फोर आ रहा है। फिर हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे हम एक्स का वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि हमें निकालना तो एक्स का वैल्यू ही है। तो देखिए एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या होता है, minus b plus minus root over d by two a, और माइ तो यहाँ देखिए बी का मान माइनस टू प्लस माइनस रखिए root over minus four by two a. इसको चेंज कर लीजिए। देखिए चेंज करके हम देखेंगे तो क्या आएगा, इसको हम चेंज करेंगे तो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आ जाएगा minus one plus minus root over minus one और बाई टू, मतलब ये टू से टू तो कैंसिल हो जाएगा, तो यही बच जाएगा। तो देखिए अगर आपका ये जो वैल्यू है अगर ये प्लस में रहता तब तो कोई इशू नहीं था, कोई इशू नहीं था, क्योंकि प्लस में जब भी होता था तो हम टेंथ क्लास में क्या करते थे, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते थे और आगे बढ़ जाते थे। लेकिन जब भी माइनस में होता था तो माइनस में हम क्या करते थे, उसको वहीं पे स्टॉप कर देते थे और कहते थे कि अब इसका यही आंसर हो गया। लेकिन जब हम complex number पढ़ेंगे तो हम इसका, इसका एग्जैक्ट आंसर निकालेंगे कि एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ रही है। तो देखिए जब भी रूट में माइनस में होता है तो इसको हम आई से डिनोट करते हैं, I stand for iota, okay, इसको ioata ioata कहते हैं, हम शॉर्ट में यहाँ पे आई लिखते हैं। देखिए माइनस वन का माइनस वन लिख देंगे और प्लस माइनस क्या लिख देंगे, आई लिख देंगे। मतलब देखिए यहाँ से हम समझ समझ सकते हैं कि इस आई का मतलब क्या है, आई का मतलब है रूट ओवर माइनस वन, यानी कहीं पे भी रूट ओवर माइनस वन है तो हम उसके बदले में लिखेंगे आई। अगर ऐसे ही देखिए, ऐसे ही अगर दिया हुआ है माइनस रूट ओवर टू तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं root two multiply by minus root one, और इसको हम चाहें तो रूट टू आई लिख सकते हैं। ऐसे ही माइनस रूट ए है तो रूट ए इंटू क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस रूट वन हो जाएगा। देखिए माइनस छूट गया है, हो जाता है कभी कभी, तो ये हो जाएगा रूट ओवर ए आई हो जाएगा। ओके, ऐसे ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, यहाँ पे देख लीजिए I square, I square is equal to होता है माइनस वन। तो आई स्क्वायर को हम चाहें तो आई इंटू आई लिख सकते हैं ना, आई इंटू आई लिख सकते हैं, और एक आई का वैल्यू क्या होता है, माइनस रूट ओवर वन होता है। फिर दूसरे आई का लिख देंगे माइनस रूट ओवर वन, ये माइनस माइनस गुना करेंगे तो रूट में क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, और प्लस वन हो जाएगा तो इसको हम रूट से बाहर निकालेंगे, यानी क्या हो जाएगा ये I square is equal to हो जाएगा माइनस, सॉरी माइनस वन हो जाएगा। ठीक है, मतलब ऐसे हम करते हैं, ऐसे मतलब इसका एक और डेरिवेशन है, आपको मैं अगले वीडियो में क्लियर कर दूंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे दोस्तों I square is equal to क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। आप लोग ध्यान से रखिएगा, बार बार हम लोग यूज़ करेंगे। ठीक है, देखिए स्क्वायर हमें क्या करना है, हमारे पास एक complex number दिया हुआ है, इसका हमें क्या करना है, स्क्वायर निकालना है। तो बेसिक फॉर्मूला है ये ए प्लस बी के फॉर्म में है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आप लगा दीजिए। तो क्या करेंगे, A square plus B square plus two A B करेंगे, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, आई स्क्वायर का क्या हो जाएगा, आई आई का स्क्वायर आई स्क्वायर हो जाएगा, और आई स्क्वायर का मान यहाँ पे हम क्या रखेंगे, माइनस वन रखेंगे, दो दूनी चार और चार तीन बारह आई हो जाएगा। तो नौ में से चार गया माइनस पाँच प्लस बारह आई, यही हमारा क्या होगा, उसके स्क्वायर का आंसर हो गया। तो इस सवाल में हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इस सवाल में हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमने आई स्क्वायर के वैल्यू को यहाँ पे माइनस वन रखा है। तो ऐसा सवाल जब भी हो तो हम जब भी आई होगा तो उसके बदले में लिखेंगे माइनस वन, और जब भी आई स्क्वायर होगा तो उसके बदले में लिखेंगे, जब भी आई स्क्वायर होगा तो उसके बदले में क्या लिखेंगे, माइनस वन लिखेंगे। ठीक है, आई होगा तो रूट ओवर माइनस वन लिखिए, और आई स्क्वायर होता है तो माइनस वन लिखिए। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों एक और प्रॉब्लम। तो देखिए मतलब complex number में ना छोटे छोटे प्रॉब्लम आते हैं, छोटे छोटे प्रॉब्लम आएंगे, एक नंबर दो नंबर में आते हैं, तो आपको क्या करना है, उसी सबको सॉल्व करना रहता है। और मतलब nevy में तो एक सवाल रहता है उसका पाँच पाँच आंसर रहता है, तो पाँच पाँच आंसर रहता है तो जो भी सही रहता है आपको उसमें सेलेक्ट करना रहता है। तो आपको जनरली ये टर्म पता होना चाहिए कि जब भी हम मॉडुलस निकालते हैं तो मॉडुलस में क्या करते हैं। तो देखिए एक मैंने सवाल दिया है, find the modulus of the equation z is equal to two plus three i. इसका हमें क्या करना है, मॉडुलस निकालना है। तो मॉडुलस निकालने के लिए दोस्तों देखिए क्या करते हैं, अगर हमारा कोई दिया हुआ है टर्म z और ये x प्लस आई वाई के टर्म में है, तो अगर हमें इसका मॉडुलस निकालना है तो हम क्या करेंगे, जो भी इसका रियल टर्म है उसको हम क्या करेंगे, उसका हम लेके स्क्वायर कर देंगे। जैसे यहाँ पे x है तो x का स्क्वायर, और यहाँ पे y है तो हम y का स्क्वायर कर देंगे।
तो हमारा जो भी आंसर आएगा वो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इस टर्म का मॉडुलस हो जाएगा। तो देखिए ऐसे यहाँ पे क्या दिया हुआ है, टू प्लस थ्री आई दिया हुआ है, तो टू का स्क्वायर करेंगे और थ्री का स्क्वायर करेंगे, थ्री का स्क्वायर नौ और टू का स्क्वायर फोर, ये हो जाएगा रूट ओवर थर्टीन, यही हो जाएगा आंसर। ऐसे देखिए एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, z is equal to four plus three i है, तो इसका भी हमें मॉडुलस निकालना है। तो जो भी आपका रियल टर्म दिया हुआ है फोर और थ्री, इन दोनों का हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो फोर का स्क्वायर दैट इज सिक्सटीन और थ्री का स्क्वायर दैट इज नाइन, तो sixteen plus nine is equal to twenty five और आंसर कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ओके, ऐसे देखिए तो मॉडुलस का तो हो गया। मॉडुलस में हम क्या करेंगे, जो भी हमारा रियल टर्म होगा उस रियल, रियल टर्म को हम क्या करेंगे, रूट में बारी बारी से स्क्वायर कर देंगे और स्क्वायर करके ऐड कर देंगे, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए एक और टर्म आता है, कंजुगेट निकालने का आता है। जैसे कोई भी आपका इक्वेशन दिया रहेगा, कहेगा कि इसका आप क्या निकालिए, कंजुगेट निकालिए और बताइए कि इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही है। तो देखिए z is equal to अगर a प्लस बी दिया हुआ है कोई term, z is equal to a plus b, अगर इसको आपका कंजुगेट निकालना है तो हम क्या करेंगे, ये जो आपका imaginary टर्म है इसके सामने जो भी साइन है इस साइन को हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। तो चेंज कर देंगे तो वही क्या हो जाएगा हमारा, वही उसका कंजुगेट हो जाएगा। तो z is equal to क्या हो जाएगा, a माइनस आई बी हो जाएगा। ऐसे ही देखिए एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ, z is equal to दिया हुआ है टू प्लस थ्री आई, तो z का अगर हम कंजुगेट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, टू माइनस थ्री आई हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे दिया हुआ है z is equal to five minus six i, तो इसका भी कंजुगेट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव प्लस, यहाँ माइनस है तो इसका साइन चेंज कर देंगे तो ये हो जाएगा फाइव प्लस सिक्स आई हो जाएगा। देखिए क्या करता है, कभी-कभी इन्वर्स निकालने के लिए भी आता है, आपको कोई z का वैल्यू दे देगा और कहेगा कि आप उसका मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स निकाल के दिखाइए क्या होता है। तो देखिए मान लीजिए कि यही आपका z is equal to दिया हुआ है टू माइनस थ्री आई दिया हुआ है, तो z का इन्वर्स निकालना होगा तो इन्वर्स को क्या करेंगे हम, पहले पॉजिटिव साइन में चेंज करेंगे। तो पॉजिटिव साइन में चेंज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई जेड हो जाएगा, वन बाई जेड हो जाएगा। वन बाई जेड है क्या है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसका रेशनलाइजेशन करेंगे। तो रेशनलाइजेशन में क्या करना पड़ेगा, रेशनलाइजेशन में हम क्या करते हैं, ये जो माइनस होता है इस माइनस के साइन को चेंज कर देते हैं। तो ये माइनस का साइन चेंज करेंगे तो प्लस हो जाएगा टू प्लस थ्री आई, और नीचे भी क्या हो जाएगा टू प्लस थ्री आई। और हम बारी बारी से गुना करेंगे तो देखिए ये तो वन में गुना होगा तो ये तो ऊपर टू प्लस थ्री आई आ जाएगा, और नीचे देखिए ये हो जाएगा ए प्लस बी और ये हो जाएगा ए माइनस बी, तो हो जाएगा a square minus b square, तो टू का स्क्वायर ये हो जाएगा फोर और बी स्क्वायर यानी कि थ्री आई का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ और i square is equal to minus one. तो माइनस वन और ये, ये दोनों को ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा फोर, थर्टीन हो जाएगा। तो two plus three i by thirteen हो गया। बारी बारी से करते हैं रियल टर्म को और imaginary टर्म को क्या करेंगे, बारी बारी से सेपरेट कर देते हैं। तो देखिए यही आपका a, a plus I b के टर्म में आपका इक्वेशन आ गया। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा होगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा।
ओके, एक और देखिए, एक और हम देखते हैं प्रॉब्लम, आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं और एक्स की वैल्यू निकालते हैं। तो दिया हुआ है x square plus three x plus five is equal to zero दिया हुआ है। यहाँ से आप डी की वैल्यू निकाल लीजिए, d is equal to b square minus four a c. तो यहाँ निकालेंगे डी की वैल्यू तो ये क्या आ जाएगा, माइनस एलेवन हो जाएगा। और प्रॉब्लम यहीं से है, जब भी हमारा रूट में क्या आएगा, माइनस आएगा तो complex number आएगा वहाँ पे, ठीक है। तो x is equal to minus b plus minus root over d by two a हो गया, तो ये हो जाएगा minus three plus minus root over minus ग्यारह बाई टू ए। तो minus three plus minus root ग्यारह मल्टीप्लाई बाई क्या हो जाएगा, रूट ओवर माइनस वन। और मैंने आपको बताया था कि जब भी रूट ओवर माइनस वन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, रूट ओवर एलेवन आई हो जाएगा, यानी minus three plus minus root over eleven i by two हो जाएगा। अब चाहिए तो आप इसको सेपरेट करके भी लिख सकते हैं, सेपरेट करके लिखेंगे तो फिर वही लिखेंगे माइनस थ्री बाई टू और plus root over eleven i by two हो जाएगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। वो आपका हो जाएगा एक्स प्लस आई बी के टर्म में हो जाएगा, ठीक है। ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं, जैसे छोटे छोटे प्रॉब्लम बहुत सारे आएंगे, जैसे देखिए x square plus three is equal to, तो ये तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये आप बना सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही एक और प्रॉब्लम है आपका, ये भी प्रॉब्लम जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ही है, इसमें बेस ही निकालना है, तो root two x square plus x plus root two is equal to zero. तो देखिए डी इज इक्वल टू निकाल लीजिए, b square minus four a c minus seven आ जाएगा, और फिर यहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों क्या है, मतलब ये मैं प्रॉब्लम आपको किस लिए बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं, आते हैं और आप मिस कर जाते हैं और एग्जाम में बना नहीं पाते हैं। आप जानते हैं air force nevy के एग्जाम में एक एक नंबर कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, अगर एक नंबर भी आपका छूट गया तो आप सिलेक्शन से बाहर हो सकते हैं। इसलिए प्रॉब्लम मैंने आपको एक एक तरीका बता दिया है, आप बुक्स में ढूंढिए कि ऐसे प्रॉब्लम कहाँ पे हैं और उसको बनाइए, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं complex number से संबंधित और भी जितने भी प्रॉब्लम्स होंगे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि मेरा भी मोटिवेशन हो और मैं वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा बनाऊँ, ठीक है दोस्तों। Okay, good day.